प्याज में आइरन अंटी आक्सिदेंट और फॉलिट सहीत विटामिन सी और बी होते हैं और इसलिए आपको गर्मी में ठंडक पाने के लिए प्याज को डाइट में जरूर शामिल करना चाहिए इसके अलावा इसके और भी कई फायते हैं पतादे प्याज में कूलिंग एजिंट होते हैं जो बॉड़ी के टेंपरेचर को बैलन्स करने में मदद करता है आप सैलेट के तौर पर कच्चे प्याज का सेवन कर सकते हैं इतना ही नहीं प्याज आपके ब्लाड प्रेशर को भी कंचोल रखने में मदद करता है क्योंकि इसमें पोटाशियम होता है तो हाई ब्लाड प्रेशर लोगों को सलाथ के रूप में प्याज का सेवन करना चाहिए बता दे प्याज का गलाइसेमिक इंडेक्स दस से भी कम होता है जो डाइविटीज के मरीजों के लिए फाइदिमन हो सकता है प्याज में बहुत कम काप्स और हाई फाइबर होता है ये गुर्ण मिलकर प्याज को डाइविटीज के मरीजों के लिए फाइदिमन सबसी बनाते हैं इतना ही नहीं प्याज में फाइबर और प्री बायोटिक्स की अच्छी मात्रा होती है जो आत के स्वास्त के लिए फाइदिमन बन सकती है प्याज की मदद से आप अपनी पाचन क्रिया को दुरुस्त रख सकते हैं प्याज कलिस्ट्रोल लेबल को कंजोल करके हार्ट हेल्थ को भी बढ़ावा देता है